हेलो दोस्तों स्वागत है मेरे चैनल पर मैं हूँ आपका ट्यूटर ब्रिजेश दोस्तों टाइप 8 करने जा रहे हैं जिसमें पहला सम है वन अपॉन 1 प्लस 3 साइन स्कूर एक्स दीएक्स दोस्तों कभी ऐसा कभी आपको दिखे साइन स्कूर एक्स कॉस्कूर एक्स अलग अलग या तो में साइंस्क्वार एक्स या तो कॉस्क्वार एक्स ऐसा कुछ दिखे सो आपको चुप चाप क्या करना है डिवाइड बाइड बाइड कॉस्क्वार एक्स करना है तो इतना ध्यान रखो डिवाइड बाइड आपको कॉस्क्वार एक्स करना है तो देखते हैं चलो सॉल करते ह यह टाइप का सम सौल करते हैं श्क्राइब करते हैं स्टर्ट करते हूं डारैक्ल निधार घ्रत कले थाए किस्वीएर अब यहां पर क्या करना यहां पर Committee गैं के अ आपका i क्या हो जाएगा आपका i ही हो जाएगा integration of 1 upon cos square x यहां पर डिवाइड के और denominator में 1 plus 3 क्या हो जाएगा 1 upon cos square x डारेक लिख रहाऊ हो ना 3 upon cos square x और 3 upon cos square x और उपर sin square x तो है बराबर tx so 1 upon cos square x numerator में हो जाएगा 6 square x और नीचे 6 square x plus 3 tan square dx denominator में जो 6 square x है उसको हम लिखेंगे 1 plus tan square x तो जाएगा 6 square x upon 6 square x मतलब 1 plus tan square x tan square x plus 3 tan square x dx तो क्या हो जाएगा नीचे 6 square x वैसे का वैसे रहने देंगे अभी पता चले गरूपर देखते हैं ना पता चले गरूपर जेखते हैं ना पता चले गरूपर यह जाएगा 1 plus 4 tan square x dx अब यहापर substitution आ रहा है put tan x equal to t okay so differentiating with respect to x we get differentiate करें यह जाएगा 6 square x dx equal to dt बराबर आपको जो आई हो जाएगा ना वो हो जाएगा integration of 1 upon और यहाँ पर dt हो रहा है 1 plus 4 tan square x tan square x के जगह पे आप लिखा होगे t square जो जाएगा integration of 1 plus 1 plus 2t the whole square dt बट क्या मालूम है ऐसा नहीं है ऐसा ऐसा नहीं करना था अब क्या करो यहाँ पर यहाँ पर 4 common लेलो 1 upon 4 common लेलो 4 common लेलो और यह क्या हो जाएगा वालो 1 upon 4 plus t square यह better है वो जाएगा 1 upon 4 integration of 1 upon t square plus half का square त्योंकि यह formula अपने को वैसे ही है कौनसा formula के बात कर रहा हम है 1 upon x square plus a square dx equal to 1 upon a tan inverse of x by a plus c formula यह ना देखो ना x का coefficient 1 ही है x का coefficient 1 है तो यहाँ पर भी coefficient 1 होना चाहिए तो जाएगा 1 upon 4 इसका फॉर्म इसका क्या हो जाएगा 1 upon a tan inverse of x by a plus c ठीके ना यह 2 2 is a 4 तो जाएगा 1 upon 2 tan inverse of 2t plus c तो जाएगा half of tan inverse of 2t what is t 2 into tan x plus c ठीके दोस्तों तो यह ही आपका final answer है तो आपको समझ में आया होगा यह मैं क्या बोलना चाहरा था कि divide by cos square x q करना था तो बेसीकिल क्या हमाले मैं उपर पे उपर ऐसा term लाना था कि जो differentiate करोगी आप denominator में टैन है तो इसका differentiation six square x आया तो पूरा पूरा रिप्लेस होके वो डिटी हो गया इसलिए मैं वही बोला था कि आपको टैन आपको ऐसा कुछ पूट करना पड़ेगा denominator में ऐसा कुछ करना पड़ेगा जिससे आपको इस तरह की का फॉर्म इस फॉर्म का है ठीक है आपको पहला सम है तो पूरी तरह नहीं समझा हो गया कुछ तो कुछ डाउट रहे होगा या प्रैक्टिस की जरुवत है तो अगला सम है ना मेरे पास अगला सम करेंगे तो ठीक है तो ख्याल रखे तब तक और मिलते हैं अगले वीडियो में लेकिन मेरा चैनल आप करें अगर आपने अभी तक नहीं किया हुआ है और दोस्तों के साथ शेयर करें अगर आपको लगता है मेरे वीडियो में हेल्पफुल है तो टेक है तो बिलते हैं अगले वीडियो में सब तक ख्याल रखें अपना टेक केर बाबाए